अधिष्ठाता महोदय, मैं बहुत वाकई आपका आभारी हूँ कि मेरे जैसे यंग को आपने अभी काफ़ी सीनियर लोग हैं उससे पहले वक्त दे दिया, तो निश्चित तौर से आपका स्नेह मेरे प्रति है।
उम्र
और मैं इसीलिए One Health की बात करना चाहता हूँ और मुझे लगता है मुझे जी धन्यवाद, इसीलिए मैं इसीलिए मैं बैठा था नहीं, इसीलिए मैं आपसे One Health के कंसेप्ट की बात करना चाहता हूँ आपके माध्यम से सरकार से, कि जिस तरीके से कोविड नाइन्टीन चाइना के वुहान के फिश मार्केट से निकला और आज चाहे डब्ल्यू एच ओ हो या दुनिया के तमाम लोग इस बात पे कर रहे हैं चर्चा कि चमगादड़ से या किस तरीके से, तो ये पहली बीमारी नहीं है।
आप युवा लगते हैं बिल्कुल।
इसके पहले स्वाइन फ्लू भी पिग से आया, बर्ड फ्लू भी चिड़िया से आया, एच वन एन वन भी है, या वाटर बॉर्न डिजीज जापानी इंसेफ्लाइटिस, एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम हो, सार्क हो, एच फाइव एन वन हो, ये जो जूनोटिक जिसको कहते हैं, बहुत से डॉक्टर बैठे हैं कि जो जानवरों से आदमियों में संक्रमण हो रहा है, ये अपने आप में इस बात का हम कोविड की इसकी कल्पना भी नहीं किया था।
इनका नाम ये कौशलेंद्र
तो निश्चित तौर से अब केवल हमको अपने स्वास्थ्य की चिंता नहीं करनी होगी, अब उस फिश मार्केट की, मीट मार्केट की, उसको भी रेगुलेट करने की ज़रूरत पड़ेगी।
ये कामत जी उम्र अच्छी है इनकी, दिलेश्वर कामत जी की। इनको करता हूँ अति पहले।
मैं अधिष्ठाता महोदय केवल एक दो बात कह के ख़त्म कर देना चाहता हूँ, क्योंकि जग अगर आप वहाँ उस मार्केट में जाइए तो आप देखते कितना अनहाइजीनिक है। आप उस मार्केट के बगल से भी गुजरिए तो स्वाभाविक है कि वो संक्रमण परोस रहे हैं और किस तरीके से ये संक्रमण घातक हो रहा है।
प्लीज
तो इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अब हमको केवल इंसान नहीं, जानवरों की, चाहे किसान के फसल की हो, चाहे सब्जियां हो, फल हो, तो ये One Health के कॉन्सेप्ट की चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है। तो मुझे लगता है ये वक्त का तकाजा कि आपके माध्यम से मैं सरकार से चाहूँगा कि इस One Health कॉन्सेप्ट पे काम किया जाए।
श्री दिलेश्वर कामत जी।
धन्यवाद।